तेल टैंकर में धमाका हूथी का खूनी हमला अगर इसराइल और अमेरिका हूथी लड़ाकों को अनाड़ी और कम खतरनाक समझते हैं तो जरा लाल सागर का ये वीडियो देख लीजिए हूथी ने ऐसा धमाका किया है कि इसराइल अमेरिका और ग्रीस के होश उड़ गए हैं हूथी के इस हमले की हम आपको पूरी डिटेल बताएंगे लेकिन पहले ये जान लीजिए हूथी ने इसी वक्त हमला आखर क्यों किया है इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं जिस वक्त इसराइली सेना गाजा पट्टी, खान यूनुस और रफा में चुन चुन कर हमास के लड़ाकों को मार रही थी उसी वक्त हेजबुल्ला उत्तरी इसराइल पर लेबनान की तरफ से भीशन हमले कर रहा था जिस वक्त इसराइल हेजबुल्ला के 40 ठिकानों पर हमला करके उसके आधे से जादा टॉप कमांडर्स को मार रहा था ठीक उसी वक्त लाल सागर में यमन के हूथी विद्रोही नौसेना मिसाइलों से अमेरिका और इसराइल के लड़ाकों युद्भूत पर भीशन हमला कर रहे थे मिडल इस्ट और बश्चिमेशिया में इस वक्त इसराइल अमेरिका की शेह पर कोहराम मचाय हुए है लेकिन ये भी सच है कि ना तो हमास ना ही हिजबुल्ला और ना ही हूथी के लड़ाके हमला करने से चूक रहे हैं और इसके पीछे की सबसे बड़ी वज़े है इरान जो इसराइल के वजूद को खतम करने पर आमादा है हूथी पिछले दस महिने से लाल सागर में इसराइल, अमेरिका, ग्रीस और पश्चिमी देशों को निशाना बना चुके हैं हूथी ने भोड़ा तेड़ लाख मिट्रिक टन का बम हम आपको दिखाते हैं हूथी ने कैसे ग्रीस के तेल टैंकर को धमाके में उड़ाया खबर के मताबिक ग्रीस का जंडा लगा हुआ एक तेल टैंकर जैसे ही लाल सागर से गुजरा हूथी विद्रोहियों ने उस पर ड्रोन और मैसाईलों से तावर तोड़ हमला कर दिया खबरों में दावा किया गया कि जिस वक्त तेल टैंकर में हमले के बाद बारुदी धमाका हुआ उस वक्त तेल टैंकर में कच्छा तेल लबा लभ भरा हुआ था ग्रीस के तेल टैंकर में धमाका होते ही आग की लपटे आसमान चुने लगी हूथी के इस हमले के बारे में और क्या जानकारी मिली है जरा उसे भी जान लीजिए खबरों के मताबिक ग्रीस के तेल टैंकर पर हूथी ने किस तारीख को हमला किया था इसकी पुष्टी ग्रीस की तरफ से नहीं की गई है लेकिन हूथी लड़ाकों ने दावा किया है कि लाल सागर में तेल टैंकर पर हुए हमले का एक वीडियो 22 अगस्त को फिल्माया गया जबकि इस वीडियो को शुकरवार यानि 24 अगस्त को हूथी की तरफ से जारी किया गया युनाइटिड किंडम मैरिटाइम ड्रेट ओपरेशन्स के मताबिक लाल सागर में ग्रीक ध्वजवाले तेल टैंकर पर तीन बार आग लगी थी जिसके बाद भयानक धमाका हुआ युरोपिय संग की एजेंसियों की तरफ से यहां तक दावा किया गया कि जिस तेल टैंकर में जोरदार धमाका हुआ है उसमें तेल लाख मिट्रिक टन कच्चा तेल भरा है जो अब लाल सागर में बहुत बड़ा खत्रा बन चुका है तेल टैंकर पुरी तरह से तबाह हो चुका है जबकि एक युरोपिय युद्धपोत ने तेल टैंकर में मवजूद चालक दल के 25 लोगों को बचा लिया वही हूथी कमांडर ने दावा किया कि हूथी इस तरह के और भी भीशन हमले लाल सागर में करता रहेगा नब्फदत लगोगात नमसल्चत लियमनीया अमलियत या असकरीयत तैन फिल बहर आप्री अछमरी वो खलिज अदन हम आपको हुथी से जुड़े चार वीडियो दिखा रहे हैं और ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि यमन के हुथी लड़ाके आखिर क्यों इसराइल और अमेरिका के खून के प्यासे हो चुके हैं पहले वीडियो को जरा गोर से दीखिए जहां हमास चीफ खानिया की तस्वीरों को लेकर हुथी लड़ाके और हानिया समर्थक जबरदस्ट प्रदर्शन कर रहे हैं यमन में हुए इस प्रदर्शन में हजारों हुथी शामिल हुए हाथों में हमास चीफ खानिया और हिजबुल्ला के नमबर दो रहे कमांडर फुआद शुकर की तस्वीरे लेकर इसराइल से बदला लेने के खस्मे का रहे हैं और अब आप दूसरी तस्वीर भी देखिए इसमें हुथी लड़ाके घाजा में फिलिस्टीनियों की मौतों को लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं हजारों की तादाद में हुथी एके 47 जैसे हजारों राइफलें और गंस लेकर प्रदर्शन करते लिखाई दे रहे हैं और अब तक गाजा युद में मारे गए 40 हजार से जादा फिलिस्टीनियों को लेकर के यहां भयंकर घुसा है यमन की राइधानी सना में हुए इस प्रदर्शन में हुथीयों ने हथियारों के साथ जबरतस प्रदर्शन किया तालीक ना अला इस्तिकबाल कॉंगरिस ला अलमलुओन नतिनियाहु गातल अत्वाल वन निसा हुथीयों से जुड़ी तीसरी तस्वीर ने तो इसराइल के साथ साथ अमेरिका के भी होश उड़ा दिये है इस तस्वीर में आप साथ देख सकते हैं कि हुथी अमेरिका के सबसे खतरनाव MQ-9 ड्रोन के मल में पर खड़े हैं हुथी लड़ाकों का दावा है कि उन्होंने अब तक अमेरिका के चार MQ-9 ड्रोन को मिसाईल हमला करके गिरा दिया है हुथीयों के दावे के बाद से इसराइल तक धबरा गया है यमन की राजधानी सना में शुकरवार यानि 23 अगस्त को हुथीयों ने ऐसा जबरदस्ट प्रदेशन किया है जिसने इरान तक को हैरान कर दिया पानी में फील चेयर पर बैठा हुथी लड़ाका तक इसराइल और अमेरिका से घाजा और हानिया की हत्या का बदला लेने की गस्मे का रहा है इरान के विदेश मंत्री अबास अरागची ने साफ कह दिया है कि हो गुतियों के हर हमले का पूरा समर्तन आखरी दम तक करेंगे अबास मगावमत और हमेगा की दर महवर मगावमत करार मीगिरन हमे के शारा की दर होज़ मगावमत करार मीगिरन ये असल तर्गी नापजीर हस्ट و ما به این سیاست اصولی خودمون ادامه خواهیم داد قطعاً حمایت از مردم لبنان حمایت از مردم فلسطین مردم مظلوم فلسطین بخصوص در غز حمایت از مردم در یمن حمایت از مردم در هر جایی دیگر جهان اسلام بخصوص در حوض محور مقامن حماس اور حزبالله کے لڑاک جهان زمین کے ذریع زادہ حملے کر رہے ہیں तो वहीं हूथी विद्रोही سمندر کے راستے حملے کر رہے ہیں और यही वज़े है कि अमेरिका और ब्रिटिन ने मिलकर यمن में हूथी ठिकानों पर पिछले 3-4 मैने में कई दर्जन भयानक हवाई حملے किये हैं हूथी विद्रोहीों का आरोप है कि अमेरिका और ब्रिटिन ने मिलकर के यمن के खरीब 424 ठिकानों पर हवाई हमले किये हैं जिसमें कई दर्जन यمن के नागरिक भी मारे गए हैं इस तरह का एक इसराइली हमला यمن में हूथी के ठिकानों पर हुआ था 20 जुलाई को इसराइल ने 2000 किलोमेटर दूर यمن पर हमले किये उसने पूरे मिडलेस्ट में कोहरा मचा दिया यمن के हूथी विद्रोहियों ने 19 जुलाई को इसराइल के देल अवीव में फ्रोन से हमला किया था और उसका बदला नितनियाहू ने खुद अपनी आखों के सामने लिया जिस वक्त इसराइल के फाइटर जेट F-35, F-16 यمن के होदेदा पर हमले कर रहे थे उसकी एक-एक लाइफ तस्वीर नेतनियाहू लाइफ देख रहे थे जड़ा देखिए यمن के होदेदा शहर में इसराइल के बहरम एर्थ स्ट्राइक से कैसी तवाही मची थी तस्वीर नमबर एक देखिए यمن के होदेदा पोर्ट को इसराइली वायू सेना ने पूरी तरह से तबाह और परबात कर दिया था तावा किया गया था कि यمن के इसी पोर्ट पर इरान से हूथी विद्रोहियों के लिए खातक हतियार, फ्रोन और मिसाइले आती है जिनने इसराइली हमले में परपात कर दिया गया अब तस्वीर नमबर दो को देखिए इसराइली वाईू सेना के वाइट्स जेट्स ने हुदेदा शहर में मवजूद एक बड़े पावर स्टेशन पर भयानक हमले किये थे पावर स्टेशन को मिसाइल और खातक भमों से पूरी तरह तबाह कर दिया गया था तस्वीर नमबर तीन देखिए जिसमे हुदेदा शहर में मवजूद एक बड़े तेल डीपो पर जबर दस्ट हमला इसराइली सेना नकिया था इसराइल के हमले में तेल डीपो में भयानक आग लगी थी अग की लबते दो से तीन सो मिटर तक उर्टी हुई साब ती की जा सकती है मौके पर मौजूद सेकलो यमन के नागरी इस बेरहम हमले से हुई तबाही का वीडियो बनाते रहे מתחילת המלחמה, हבהרתי שישראל תפגע בכל מי שהפגע בנו ולכן מוקדם יותר היום, כנסתי את הקבינט המדיני-ביטחוני ביקשתי ממנו שיתמוך בהחלטה שהבאתי לתקוף את יעדי החוטים בתימן הנמל שתקפנו, איננו נמל תמים הוא שימש למטרות צבאיות, הוא שימש כנקודת תניסה לנשק קטלני שסופק לחוטים על ידי איראן והם השתמשו בנשק הזה, כדי לתקוף את ישראל, לתקוף את מדינות האזור לתקוף נתיב שייט בינלאומי, נתיב שייט מהחשובים בעולם यही وجہ है, कि हूथी विद्रोही 20 जुलाई को यमन पर हुए इसराइली हमले का, अब चुन चुन कर बदला ले रहे हैं और इसी लिए हूथीों ने ग्रीज के देल टैंकर को धमाके से उड़ा दिया है और अब देखना होगा, कि हूथी के हमलों को रोकने के लिए अमेरिका और इसराइल आखिर क्या करते हैं